टाटा मोटर्स ने आधिकारिक रूप से कमपनी की आगामी माइक्रो एसुवी से पर्दा हटा लिया है जिसे टाटा पंच नाम से बेचा जाएगा पहली बार 2019 जरीवा मोटर शो में H2X कॉंसेट के रूप में कार को पेश किया गया था और टाटा अल्ट्रॉस के बाद ये दूसरी कार है जिसे टाटा के अलफा आर्किटेक्चर पर बनाया गया है नई पंच कंपनी की इंपक्ट 2.0 डिजाइन लैंगवज पर बनायी जाया रही है और टाटा के लाइन अप में इसकी जगे नेक्स ओन सबकॉंपक्ट SUV से नीचे की होगी दिखने में नई टाटा पंच काफी हद तक बेबी सफारी है जिसका अगला हिस्सा आकरमक है और सिगनेचर स्प्लिट हेड लैंप, बड़े फॉग लैंप और बड़े आकार की ट्राइ एरो डिजाइन वाली ग्रिल के साथ आया है इसे दमदार वील आर्चेज और दो रंगों वाले एलोई वील्स दिए गए है टाटा ने अभी तक कार की इंटीरियर और तकनीक की कोई जानकारी नहीं दी है नई टाटा पंच की बिक्री भारत में तेवहारों के समय शुरू की जाएगी Mercedes-Benz इंडिया ने एक नई AMG कार अपने पोर्टफोलियो में जोड़ी है जहां 2 करोड 7 लाक रुपए एक शोरूम कीमत के साथ Mercedes-AMG GLE 63 S4 Matic देश में लाँच की गई है नई कार भारत में पहले से बिक रही Mercedes-AMG GLE 53 4 Matic Plus का साथ देगी जिसे दमदार 4 लीटर टर्बो चार्ज V8 एंजिन दिया गया है जो 604 BHP ताकत और 8500 Nm पीक टॉक बनाता है इस एंजिन को 9 स्पीड AMG स्पीड शिफ्ट ट्रांसमेशन दिया गया है सिर्फ 3.8 सेकेंड में ये SUV शून्य से 100 किलोमेटर प्रती घंटा रफता पकड़ लेती है वहीं इसकी टॉप स्पीड 280 किलोमेटर प्रती घंटा है EQ बूस्ट तकनीक से बहतर अक्सलेरेशन के लिए कार को अलग से 21 BH की ताकत और 2500 NMP टॉक मिलता है Mercedes AMG GLE 63 S Coupe के साथ Pan Americana Grill, AMG Twin Tail Pipe Exhaust, 22 Inch के हलके Alloy Wheels और Twin LED DRL दिये गए है कैबिन में Dual Screen Setup मिला है जो M-Bucks Infotainment System से लिस है इसके अलावा Nepal Leather Appolstery, AMG Sports Seats जैसे कई फीचर्स भी मिले है कार का मुकाबला Audi RS Q8, Maserati Levante, Lamborghini Urus और सेग्मेंट की बाकी कारों से होगा हाल ही में Launch Simple One Electric Scooter को Online काफी पसंद किया जा रहा है और अब कमपनी ने बताया है कि Electric Scooter के लिए 30,000 से जादा booking मिल चुकी है Simple Energy ने 15 अगस्त को ही नई e-scooter से परदा हटाया है जिसके लिए ग्रहको की दमदार प्रतीक्रिया कमपनी को मिली है Simple One को Eco Mode में 203 किलोमेटर तक चलाए जा सकने का दावा किया गया है जो इसे सबसे जादा रेंज वाली Electric Scooter बनाता है इसके साथ 4.5 किलोवाट इलेक्रिक मोटर लगाई गई है जो 72 NMP टॉर्क बनाती है Simple One की अधिकतम रफतार 105 किलोमेटर प्रती घंटा है Simple Energy ने पुष्टी की है कि 3 साल की वारेंटी वाहन और बैटरी दोनों पर दी जा रही है 1,947 रुपे के साथ Simple One की बुकिंग जारी है जिसे इसी साल से ग्राहकों को सौपा जाने लगेगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें